हेलो एवरीवन, आज है 31 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में। देखिए, Yes Bank का शेयर बारह रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर मौका है कि नहीं, क्योंकि पिछले अगर हम देखें, अगर इसकी हिस्ट्री में देखने की कोशिश करें तो ये वो लेवल्स है जहाँ से इसने बाउंस बैक दिखाया है। एक ग्यारह बारह रुपए का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो वीडियो में हम पूरी तरीके से बातचीत करेंगे कि Yes Bank में आखिर चल क्या रहा है, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर निकल कर आ सकती है और मौका है कि नहीं और किन लोगों के लिए मौका है ये। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Yes Bank का शेयर बारह रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास है। एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में ये टूटा है, वापस संभला है, वापस टूटा, वापस थोड़ी सी तेज़ी दिखाई और वापस टूट गया। ये बारह रुपये पचहत्तर पैसे के ऊपर है और एक साल में अगर हम देखें तो एक साल में सात परसेंट का भी ग्रोथ नहीं है। लेकिन अगर हम देखने की कोशिश करें तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिल रहा है बारह रुपए के आसपास। वहां से बाउंस बैक दिखाया था, वापस टूट कर वहीं पर आया, दोबारा बाउंस बैक दिखाया और लगातार ये टूट रहा है और ये गिरावट थमी नहीं है, लगातार टूट रहा है ये शेयर। और नीचे के लेवल पर मौका है कि नहीं वो भी हम चर्चा करेंगे। तीन साल में अगर हम देखें तो पिछले तीन साल में Yes Bank में 96% की गिरावट है। तीन सौ पचानवे रुपये के आसपास शेयर था और जब ये इस लेवल पर था तब बड़े-बड़े एनालिस्ट पाँच सौ रुपये तक के भी टारगेट दे रहे थे, क्योंकि देखिए तब कंपनी में सब कुछ बढ़िया चल रहा था। लेकिन धीरे-धीरे परतें खुलती गई, धीरे-धीरे पता चलता गया कि भैया क्या-क्या झोल यहाँ पर हो रहे हैं और शेयर टूटता गया, बिखरता गया। और इसका जो लो है तीन साल का वो भी ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास देखने को मिल रहा है। बैंक के बारे में अगर मैं आगे बात करूं तो लार्ज कैप शेयर है ये, बत्तीस हजार करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम ट्रेड काफ़ी ज़्यादा है, दस करोड़ के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड सिर्फ एनएसई में है और बीएसई में भी देखें तो ढाई करोड़ के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहा है। इतना ही नहीं, अगर हम नीचे की तरफ देखने की कोशिश करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर देखा जाए तो एफ के द्वारा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। 10.45% की होल्डिंग एफ के पास है, जो पहले 13.77% थी। म्यूचुअल फंड ने बड़ी खरीदारी करी है, 0.30% की होल्डिंग 0.73% पर पहुंच चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी जहां थे वही है, 5.54% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं।
SBI highest public share holder है, तीस परसेंट की होल्डिंग है। देखिए Yes Bank Crisis हम सबको पता है, डूब रहा था और एसबीआई ने ही यहाँ पर इंटरवीन किया था, इसको बचाया था और इसको इन सारी सिचुएशनों से बाहर निकाला था। एसबीआई के साथ साथ और भी कई सारे बैंक आई थी जिन्होंने Yes Bank में खरीदारी करी थी, लेकिन उन, उस वक्त इन लोगों ने दस रुपए के भाव पर शेयर खरीदे थे, दस रुपए के भाव पर। और यहाँ पर अगर हम देखने की कोशिश करें, जो लेटेस्ट अपडेट है वो ये है कि काफ़ी सारे लोगों के साथ बैंक पार्टनर कर रहा है, जैसे कि किया मोटर्स के साथ इन्होंने पार्टनर किया, मतलब किया मोटर्स ने आईसीआईसीआई और Yes Bank के साथ पार्टनर किया है कि भैया वो नई फाइनेंशियल स्कीम्स ऑफर कर सकती है कार लोन वगैरह के लिए, ठीक है। मतलब अगर आप कार खरीदने जाते हैं किया के शोरूम पर तो वहाँ पर आपको कार डेफिनेटली ज़्यादातर लोग कैश में लेते नहीं हैं, लोग जनरली कार को इंस्टॉलमेंट पर लेते हैं, बैंक से लोन करवाते हैं, कार लोन लेते हैं। और वहाँ पर वही है कि आपको ऑफर करते हैं कि चलो आईसीआईसीआई के इस रेट पर है, Yes Bank का इस रेट पर है, आप बताइए आपको कहाँ जाना है। तो फ़ायदा दोनों का ही, किया भैया अपनी जो गाड़ी है वो बेच लेते हैं और बैंक की एक लोन हो जाती है, तो बैंक का भी यहाँ पर फ़ायदा है। दूसरी तरफ एक और ख़बर ये भी है कि Yes Bank और इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस की अगर हम बात करें तो दोनों ने फाइनेंस में पार्टनरिंग किया है कि भैया आने वाले समय में वो होम लोन जो होती है, मतलब लोन्स जो होती है, किसी भी तरीके की जो लोन्स होती है उसको प्रोवाइड करवाने के लिए होम लोन के लिए भी इन्होंने को लेंडिंग का भैया मॉडल अपनाया हुआ है, मतलब दोनों मिलकर ये काम करेगी। तो Yes Bank के लिए भी अच्छा है ये। टेक्निकल रेटिंग उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि शेयर लगातार टूट रहा है और ये जो फ्री फॉल है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। यहाँ पर देखें तो according to money control user 78% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 6% लोग बेचने की बात करें, 16% लोग होल्ड करने की नसीहत आपको यहाँ पर देते हुए नजर आ रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के साथ साथ अगर हम इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी देखें तो 20 मई को जो मनीष जायसवाल है, कंपनी के बैंक के डेजिग्नेशन पर्सन है, उन्होंने तकरीबन तकरीबन एक लाख शेयर खरीदे हैं तेरह रुपये इक्कीस पैसे की कीमत पर, एक लाख शेयर। आशीष ने भी अगर देखा जाए तो वो चौदह मई को उन्होंने भी खरीदारी करी थी, सेवेंटी टू थाउजेंड शेयर्स खरीदे थे तेरह रुपये पचासी पैसे की कीमत पर। और आशीष का एक और ट्रेड था एक लाख बावन हज़ार शेयर की मैं बात करूं तो वो तेरह रुपये आठ पैसे के ऊपर था। मतलब रिसेंट जो तीन ट्रेड थे वो बाइंग के नज़र आए हैं मई और मई महीने में। इससे पहले मार्च में बिकवाली के भी थे, जहां पर आप देख सकते हैं कि sixty five thousand, ten thousand, fifty nine thousand के बिकवाली के ट्रेड थे, लेकिन जो रिसेंट तीन ट्रेड है मई महीने में वो बाइंग के देखने को मिले, मतलब खरीदारी हुई है तेरह रुपये की कीमत पर।
यहाँ पर आप देखिए रेवेन्यू टूट रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है और ये एक्सपेक्टेड भी है क्योंकि कंपनी की मैं बात करूँ, बैंक की अगर हम बात करने जाए तो बैंक एक दिक्कत से गुजर रहा है और उससे हम इनकार नहीं कर सकते। प्रॉफिट अगर देखा जाए तो लगातार डिक्लाइन है ये, लेकिन उम्मीद करते हैं कि 2022 का जो फाइनेंशियल ईयर है वो बेहतर होगा क्योंकि बैंक ने पहले ही क्वार्टर में 200 करोड़ का मुनाफा दिखा दिया है और जो दिक्कत थी वो धीरे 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 लगता है कि रिजॉल्व हो सकती है। हालांकि वक्त लगेगा और बड़ा लंबा वक्त लगेगा, ठीक है। अगर आप ये मानते हो कि 2-3 महीने में ये रॉकेट बनेगा तो ऐसा नहीं होगा, लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा, 2-3 साल का इंतज़ार आपको करना पड़ सकता है। लेकिन हाँ, ये है कि उस टाइम पीरियड में, उस होराइजन में बैंक में अच्छा खासा इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि देखिए बैंक का जो मैनेजमेंट है वो अपनी पुरानी गलतियों से काफ़ी कुछ सीख कर आगे आया भी है। बड़े बिजनेस लोन कंपनी जो बैंक है ये कम देने का प्लान रखा है, इन लोगों का प्लान है कि भैया हम बड़े जो लोन है, बिजनेस लोन है वो कम देंगे और उससे बेटर है कि हम जो छोटे एमएसएमई है उसको देंगे, जो रिटेल पोर्टफोलियो है वहाँ पर ज़्यादा फोकस करेंगे, जिसकी रिकवरी भी आसान होती है और भैया डिफ़ॉल्ट होने के चांसेस भी कम होते हैं। तो Yes Bank देखा जाए तो काफ़ी एग्रेसिवली आगे बढ़ रहा है अभी के वक्त में। अगर आप टीवी ऑन करते हो तो Yes Bank की कई सारी एडवर्टीज़मेंट आपको दिख जाएगी। हाल फिलहाल में ये एक एडवर्टीज़मेंट इन्होंने लॉन्च करी है जिसमें आपको कई सारे एक्टर्स एक्ट्रेसेस देखने को मिल रहे हैं उस एक ही एडवर्टीज़मेंट में। तो ब्रांडिंग के ऊपर कंपनी खर्च कर रही है और डेफिनेटली इनको ब्रांडिंग की ज़रूरत भी है क्योंकि राणा कपूर एंड फैमिली में जो चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी उससे बैंक का नाम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुआ है और बैंक को भैया एक रिवाइवल की ज़रूरत है और रिवाइवल के लिए अपनी ब्रांड वैल्यू को बेहतर करने की ज़रूरत है। तो आने वाले वक्त में Yes Bank इसी के ऊपर फोकस करेगी और बिजनेस काफ़ी बड़े हैं इनके, इसमें कोई शक नहीं है और डेफिनेटली बैंक डूबेगा तो नहीं, ये बात तय है। अगर डूबना होता तो भैया एसबीआई अपना इतना ज़्यादा खर्चा और टाइम बर्बाद नहीं करता, बचा कर लेकर आया है ये Yes Bank को और लंबे तक लेकर भी जाएगा। तो मेरे हिसाब से Yes Bank, हाँ एक चीज़ है कि एकदम से नहीं दौड़ेगा, अभी गिरावट चल रही है, हो सकता है कि यहाँ से 20-25 पैसा और टूट जाए, लेकिन 12 रुपये का लेवल मुझे लगता है कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर काम करेगा और जब तक वो इंटैक्ट है मुझे लगता है कि यहाँ पर बने रहना चाहिए, पैनिक में आकर बेचने की ज़रूरत नहीं है। और नीचे के लेवल पर आपको खरीदारी आती हुई नजर आएगी, या 12 रुपये के आसपास याद रखिए आपको खरीदारी देखने को मिलेगी और शेयर वापस एक वहाँ पर सपोर्ट लेगा और संभलने की कोशिश करेगा और धीरे धीरे ऊपर जाएगा, और अगर ऊपर भी जाएगा तो धीरे धीरे जाएगा, एक झटके में नहीं जाएगा। तो यहाँ पर यही कहूँगा, पेशेंस होना ज़रूरी है और जिन लोगों में पेशेंस है कि वो दो तीन साल के लिए यहाँ पर रुक सकते हैं, वही हाल फिलहाल में Yes Bank में इन्वेस्ट करें। जो लोग दो तीन महीने के इन्वेस्टमेंट के प्लान के साथ आते हैं वो Yes Bank को अवॉइड करें। कोई बड़ा चमत्कार नहीं होने वाला है, यहाँ पर वक्त लगेगा। पहले क्वार्टर में 200 करोड़ का प्रॉफिट कमाया है, अभी इनको कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा दो तीन और क्वार्टर्स में, उसके बाद लोगों का यहाँ पर भरोसा बढ़ना शुरू होगा। याद रखिए, जब तेज़ी दिखाएगा लोग लाइन लगा के खड़े हो जाएंगे, लोग बाइंग करना चाहेंगे। अभी लोग यहाँ से भाग रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ से बारह से पंद्रह पे पहुँच गया तो लोग वापस खरीदने के लिए भी आ जाएंगे। तो यही कह रहा हूँ मैं, Yes Bank डूबने वाला बैंक तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन हाँ दिक्कत इनके साथ यही है कि बैंक में बहुत सारे शेयर की डंपिंग हो चुकी है। अगर आप देखें तो Yes Bank ने भी खरीदे, मतलब जब एसबीआई ने इनको बचाया था तब काफ़ी सारे शेयर डंप हुए थे। उसके अलावा एफपीओ जब लॉन्च हुआ था वहाँ पर भी काफ़ी सारे शेयर डंप हुए थे। आने वाले समय में और बड़ी फंडरेजिंग करने का बैंक का प्लान है, तो थोड़ी और डंपिंग भी देखने को मिल सकती है, लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म का चार्ट पॉजिटिव रहेगा इसका। शॉर्ट टर्म में बहुत वक्त लगेगा, बहुत इंतज़ार करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि शेयर की जो क्वांटिटी है Yes Bank में वो बहुत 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 बड़ी क्वांटिटी है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शेयरों की डंपिंग यहाँ पर हुई है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Yes Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.